एक कमी थी ताजमहल में, मैंने तेरी तस्वीर लगा दी। नमस्कार, मैं वर्तिका राय, आप देख रहे हैं News4Nation. ऐसे में हर लोग प्यार का इजहार करने के लिए, लेकिन आपको हम बता दें कि जहां प्यार का इजहार शुरू होने जा रहा है, वहीं एक ऐसी Love Story के बारे में आपको हम आज बताएंगे जो काफ़ी ज़्यादा फिल्मी है। ये एक फिल्म की ही स्टोरी है। दरअसल ये bihar के एक ऐसे राजनेता की स्टोरी है जो काफ़ी फिल्मी लगती है, लेकिन ये दरअसल सच है। आप भी उस राजनेता को जानते हैं और ये आज भी चर्चा में है। क्या, कौन है वो राजनेता और क्या है उनकी प्रेम कहानी, चलिए आज हम आपको बताते हैं। ऐसे तो लालू प्रसाद और राबड़ी देवी आज भी बिहारी की राजनीति में सबसे प्यारे दंपत्ति हैं, लेकिन कई ऐसे नेता भी हैं जिन्होंने अपने जीवन में प्यार को प्राथमिकता दी। वैलेंटाइन डे की इस खास कड़ी में हम बात कर रहे हैं bihar की सांसद Ranjit Ranjan और पूर्व सांसद Pappu yadav के बीच प्यार और फिर शादी की कहानी। वसंत का मौसम और वैलेंटाइन डे के नज़दीक आते ही प्यार की कहानियां चर्चा में आ जाती है। प्यार ही एक ऐसी दौलत है जो अमीर से गरीब तक, संत से शैतान तक के पास होता है। bihar में कई ऐसे राजनेता हुए जिन्होंने अपनी राजनीति से अधिक प्रेम कहानियों के कारण लोगों के बीच प्रसिद्ध हुए। वैसे तो लालू प्रसाद और राबड़ी देवी आज भी बिहारी की राजनीति में सबसे प्यारे दंपत्ति हैं, लेकिन कई ऐसे नेता भी हैं जिन्होंने अपने जीवन में प्यार को प्राथमिकता दी, जिनकी प्रेम कहानी लोगों की जुबां पर है। वैलेंटाइन डे की इस खास कड़ी में आज हम बात कर रहे हैं Ranjit Ranjan और पूर्व सांसद Pappu yadav के बीच पहली मुलाकात से शादी तक की कहानी। अपनी दबंगई से कभी चर्चा में रहने वाले Pappu yadav के दिल में भी किसी के लिए ऐसा प्यार उमड़ा कि उनकी प्रेम कहानी लोगों की जुबां पर और किताबों में दर्ज हो गई। Ranjit Ranjan और Pappu yadav के Love Story किसी फिल्मी कहानी जैसी है। हत्या जैसे अपराध की सजा काट रहे Pappu yadav को एक खिलाड़ी से प्यार हो गया। Pappu yadav के लिए इस प्यार को पाना इतना आसान भी नहीं था। उन्हें अपने प्यार को मनाने के लिए काफ़ी पापड़ बेलने पड़े। कहा जाता है कि वे Ranjit Ranjan की फोटो देखकर कुछ इस कदर फिदा हो गए कि सब कुछ भूलकर उनकी एक झलक पाने के लिए हर दिन टेनिस कोर्ट पहुंच जाते थे, जहां वो खेला करती थी। पहले तो रंजीता को ये सब पसंद नहीं आ रहा था। उन्होंने कई बार मना किया। पप्पू नहीं माने तो एक दिन कड़े शब्दों में डांट भी दिया।
लेकिन दिल है कि मानता नहीं। आखिरकार पप्पू ने अपनी बात रंजीता के सामने रख दी। रंजीता ने कह दिया कि वे सिख हैं और पप्पू हिंदू परिवार वाले ये शादी नहीं होने देंगे। Pappu yadav भी कहाँ मानने वाले थे। पहले अपने घर और फिर रंजीता के घर तक इस प्यार की कहानी को पहुंचा दिए। Pappu yadav के आनंद मार्गी पिता चंद्र नारायण प्रसाद और माता शांति प्रिया की ओर से तो कोई समस्या नहीं थी, लेकिन Ranjit Ranjan के पिता और माता ग्रंथी थे और इस विवाह के खिलाफ थे। जब रंजीता के परिजनों की ओर से शादी की मंजूरी नहीं मिली तो Pappu yadav रंजीता के बहन बहनोई को मनाने चंडीगढ़ पहुंच गए, लेकिन कोई मानने को तैयार नहीं था। अपनी किताब द्रोहकाल का पथिक में Pappu yadav ने अपनी Love Story का जिक्र विस्तार से किया है। उन्होंने लिखा है कि कैसे हताश परेशान होकर उन्होंने एक बार नींद की ढेरों गोलियां खा ली थी। हालत बिगड़ने पर उन्हें इलाज के लिए पीएमसीएच में एडमिट कराया गया था। पप्पू निराश थे, लेकिन Congress नेता एसएस अहलूवालिया उम्मीद बनकर सामने आए। Pappu yadav उनसे मदद की गुहार लगाई। जतन सफल हुआ, Pappu yadav पास हो गए। प्यार की जीत हुई और रंजीता के घर वाले भी शादी को लेकर तैयार हो गए। पप्पू रंजीता की शादी भी किसी परी कथा से कम नहीं थी। Pappu yadav की शादी को लेकर पूर्णिया की सड़कों को पूरी तरह सजा दिया गया था। शहर के सारे होटल और गेस्ट हाउस बुक थे। आम और खास सबके लिए व्यवस्था की गई थी। आज पप्पू जन अधिकार पार्टी के सांसद हैं तो उनकी पत्नी Ranjit Ranjan Congress की सांसद हैं। पहले तो लोग तस्वीर को देखकर ही प्यार का इजहार करते हैं। Pappu yadav ने भी कुछ ऐसा ही किया। पहले Ranjit Ranjan के तस्वीर को देखकर वो इस तरह से फिदा हो गए कि अब उन्होंने ठान ही लिया था कि उनसे शादी करके रहेंगे। और आज Pappu yadav और Ranjit Ranjan की जोड़ी को सारे बिहारी लोग याद रखते हैं, क्योंकि इनकी Love Story किसी फिल्मी स्टोरी से कम नहीं है। आपको कैसी लगी Pappu yadav की Love Story कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और साथ ही अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर दे और यूँ ही बने रहे हमारे चैनल के साथ News4Nation.